नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Kimi from BrightSkills with Kimi channel से और एक बार फिर से स्वागत करती हूं आपका आपके अपने ही channel BrightSkills with Kimi पर। तो दोस्तों, आज मैं जो प्लांट आप लोगों को दिखा रही हूँ वो है Ranunculus का। Ranunculus दोस्तों बहुत ही ज़्यादा प्यारा फ्लावर होता है, बिल्कुल रोज़ की टक्कर का। और अगर इसका फ्लावर रख दिया जाएगा इस विदाउट स्टिक और रोज़ का भी साथ में रख दिया जाए तो थोड़ा सा पहचानना मुश्किल हो जाएगा कि रोज़ कौन सा है और Ranunculus कौन सा है। लेकिन गाइस अगर आपको पहचानना होगा तो सिंपल सी बात है, आप फ्लावर को उठाइए और उसकी खुशबू ले लीजिए। रोज़ के प्लांट में होती है दोस्तों खुशबू और इस वाले प्लांट में नहीं होती है। तो दोस्तों आप लोग प्लांट देख सकते हैं, रोज़ का प्लांट और ये वाला प्लांट काफ़ी अलग होता है, लेकिन फ्लावर कुछ कुछ एक जैसा ही लगता है। अब दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं कि किस तरह की सॉइल हमें लेनी चाहिए इस प्लांट के लिए। तो दोस्तों आप लोगों को जो सॉइल लेनी है वो बहुत ही वेल ड्रेन लेनी है। वेल ड्रेन सॉइल से दोस्तों मेरा मतलब है कि बिल्कुल इक्वल इक्वल मात्रा में आप लोगों को तीन चीज़ें लेनी है। वही चीज़ें हैं दोस्तों, वही केयर है। आप लोगों को नॉर्मल सॉइल, रिवर सैंड और वर्मी कंपोस्ट लेनी है। तो ये तीनों चीज़ें जब दोस्तों आप लोग मिक्स कर लेंगे तो इन तीनों चीज़ों को मिक्स करने के बाद जो आपकी सॉइल बनेगी वो काफ़ी बिखरी हुई बन जाएगी और आप लोग अगर चाहें तो रिवर सैंड की मात्रा बढ़ा भी सकते हैं। रिवर सैंड की मात्रा बढ़ाने से दोस्तों क्या होगा कि सॉइल और ज़्यादा वेल ड्रेन बन जाएगी। और दूसरी चीज़ गाइस ये है कि अगर आप लोग इस वक्त ये वाला प्लांट लगा रहे हैं तो रिवर सैंड की मात्रा आप लोगों को बिल्कुल नहीं बढ़ानी है, क्योंकि दोस्तों धीमे धीमे बढ़ रही है धूप और बढ़ती हुई धूप दोस्तों जो होती है वो सैंड को काफ़ी हीटअप करती है। और सैंड अगर हीटअप होगी दोस्तों तो प्लांट को काफ़ी प्रॉब्लम होगी, क्योंकि ये दोस्तों विंटर सीजनल है तो इसको थोड़ी सी ठंड भी चाहिए। तो इसीलिए अगर आप लोग ये वाला प्लांट पहले लगाते हैं तो उस वक्त आप लोग रिवर सैंड की मात्रा बढ़ा सकते हैं, लेकिन इस वक्त अगर आप नर्सरी से लेकर आ रहे हैं तो रिवर सैंड की मात्रा मत बढ़ाइएगा। अगली चीज़ है दोस्तों कि आपको जो सॉइल है उस सॉइल में क्या लेना चाहिए। सॉइल के अंदर दोस्तों आप लोगों को जो फर्टिलाइज़र लेना है वो क्या लेना चाहिए। फर्टिलाइज़र के रूप में आप लोग नीम खली का एक पाउडर डाल सकते हैं। नीम खली पाउडर दोस्तों काफ़ी अच्छा पाउडर है, अपने आप में एक दोस्तों पहले तो अपने आप में एक ऑर्गेनिक चीज़ है और दूसरी बात दोस्तों कि वो एक बहुत अच्छा फर्टिलाइज़र है, साथ में एक बहुत ही अच्छा फंजीसाइड या फिर दोस्तों पेस्ट ना लगने वाला एक इंसेक्टिसाइड भी है। तो दोस्तों इसीलिए सॉइल में आप लोग नीम ऑयल ज़रूर डाल, वो सॉरी गाइस नीम खली ज़रूर डालें। नेक्स्टली दोस्तों कितना डालना है, तो आप लोगों को अगर सेवन इंच के पॉट में लगाना है तो सेवन इंच के पॉट में आप लोग सिंपल थ्री टू फोर टीस्पून डाल सकते हैं। यानी कि दोस्तों बिल्कुल बहुत ही कम मात्रा। थ्री टू फोर टीस्पून बिल्कुल सही है मात्रा। और कोशिश कीजिए कि आप लोग लेयर्स बना के डालें। आ, कहने का मतलब है दोस्तों आप लोग सॉइल एक बार डालते हैं फिर उसके ऊपर नीम खली डालिए। मतलब जैसे सॉइल को अगर आप लोग लेयर्स बनाते हैं तो क्या करेंगे इतनी सॉइल पहले डालेंगे उसके ऊपर फिर दोस्तों एक नीम खली की एक स्पून डालिए फिर इतनी सॉइल डालिए फिर एक नीम खली की स्पून डालिए। तो अंदर तक क्या होगा अंदर तक नीम खली पूरी तरह से रहेगी और गाइस वो पूरी तरह से सॉइल का बचाव करेगी पेस्ट से। अगली चीज़ है दोस्तों, हमारा जो ये प्लांट है, ये फुल सनलाइट का प्लांट है। अभी तक तो ये फुल सनलाइट में रखा है, लेकिन अब जैसे जैसे धीमे धीमे धूप बढ़ेगी, हम लोगों को सारे के सारे जितने भी हमारे गमले हैं, उन सभी गमलों को दोस्तों धूप से हटा के रखना होगा। धूप से हटा के फिर आप लोग इतनी सनलाइट दीजिएगा। इस वक्त अगर आप लोगों के प्लांट्स दोस्तों डल हो रहे हैं धूप की वजह से तो आप लोग सनलाइट इस वक्त चार घंटे की कर दीजिए या फिर दोस्तों तीन घंटे की कर दीजिए, इस वक्त के लिए काफ़ी है। आप लोगों को सनलाइट अपने आप चेक करनी होगी, आप लोगों की लीव्स दोस्तों आप लोगों को बताएँगी कि सनलाइट ज़्यादा लग रही है। तो आप लोगों को मैं कुछ ऐसे प्लांट्स दिखाती हूँ जिनकी की लीव्स ने इंडिकेशन दिया कि सनलाइट ज़्यादा हो रही है। यहाँ दोस्तों देखिए, ये है नाइट सेंटेड स्टॉक प्लांट। तो इसकी जो लीव्स हैं वो थोड़ी थोड़ी सी लटकने लगी थी, अब तो नहीं लटक रही हैं। कल मैंने देखा था, कल काफ़ी लटक गई थी। तो ऐसा होता है गाइस कि हमने वाटरिंग तो कर दी, तब भी लीव्स अगर लटक रही हैं तो इसका मतलब सनलाइट ज़्यादा हो रही है। तो आप लोगों को अपने प्लांट को देखना होगा कि सनलाइट ज़्यादा तो नहीं हो रही या लीव्स बर्न तो नहीं हो रही, तो आप लोगों को इन्हें सनलाइट से हटा के रखना होगा। सिनेरेरिया प्लांट और दोस्तों ये जो सिनेरेरिया प्लांट है, हमारा क्लांचो प्लांट है, बिल्कुल ही इनडायरेक्ट सनलाइट में रख दीजिए। इनडायरेक्ट सनलाइट में दोस्तों इसीलिए रखिए क्योंकि ये प्लांट्स इस वक्त ज़्यादा धूप नहीं झेल पाएँगे। और अगर दोस्तों धूप ज़्यादा बढ़ने लगे, बहुत ज़्यादा मीन्स अभी तो अभी बढ़नी है गाइस बहुत ज़्यादा धूप, तो पिटूनियाज वगैरह को भी बचाने के लिए आप लोगों को सनलाइट ज़्यादा गाइस प्रोवाइड नहीं करनी है। पेंसी में भी आप लोग देख सकते हैं, पेंसी के काफ़ी फ्लावर्स स्पेंड हो गए थे तो उन सभी को हटाया। और यहाँ एक छोटी सी गाइस आप लोगों को दिखा रही हूँ, एक छोटी सी कटिंग यहाँ पर कलांचों की भी हो गई है और उसमें बर्ड्स भी आ गई हैं। अगली चीज़ है दोस्तों, हमारी सनलाइट हो गई, फर्टिलाइज़र हो गया, सॉइल हो गई। अब तीस, अब चौथी चीज़ हमारी इंपॉर्टेंट रूप में क्या आती है दोस्तों, ड्रेनेज होल्स। तो ये जो टॉपिक है गाइस, ड्रेनेज होल्स मीन्स दोस्तों ये सबसे इम्पोर्टेंट है। एक्चुअली मेरे एक जानने वाले हैं, उन्होंने दोस्तों प्लांट्स लगाए थे और उन्होंने ड्रेनेज होल बिल्कुल भी नहीं दिए, मतलब बिल्कुल भी नहीं। तो क्या हुआ कि ड्रेनेज होल ना होने से प्लांट कैसे बचेगा गाइस? तो बिल्कुल नहीं है तो तो बिल्कुल नहीं बचेगा, लेकिन दोस्तों अगर कम है तो भी प्लांट को दिक्कत हो सकती है। तो आप लोगों को ड्रेनेज होल बहुत ही अच्छे से प्लांट को देने हैं। आप लोग यहाँ देख सकते हैं गाइस, ये देखिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इनमें काफ़ी ड्रेनेज होल्स हैं और ये Ranunculus प्लांट इसके अंदर लगा हुआ है। ड्रेनेज होल्स के ऊपर क्या रखना है, ड्रेनेज होल के ऊपर दोस्तों बिल्कुल भी पत्थर वगैरह नहीं रखने, पत्थर दिए ये सब आप लोगों को नहीं रखने हैं। आप लोगों को दोस्तों ड्रेनेज होल के ऊपर जो नारियल की दोस्तों छाल होती है, तो एक बार मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। तो दोस्तों अभी यहाँ पर टेरेस पर तो वो नहीं रखी है, पोर्च गार्डन के, पोर्च गार्डन में रखी है। तो दोस्तों ये जो आप लोगों का नारियल है, नारियल के ऊपर जो छाल होती है, ये मतलब ये जो दिख रही है, तो इसका पील ऑफ निकाल कर उसको दोस्तों अपने ड्रेनेज होल पर रखिए। उससे क्या होता है कि बेस्ट तो आप लोगों का दोस्तों प्लांट चलता है और बेस्ट के साथ आप लोगों के प्लांट में दोस्तों मीन्स काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिलती है और वो कोको पीट का काम भी अपना धीमे धीमे करता है। साथ में दोस्तों वो कंपोस्ट भी उसकी बनती रहती है, तो उसके काफ़ी फ़ायदे हैं। तो इसीलिए आप लोग ये यूज़ कीजिए। अगली चीज़ आती है दोस्तों हमारा इसके प्लांट के ऊपर फोलियर स्प्रे और नीम ऑयल स्प्रे। तो फोलियर स्प्रे इसके ऊपर बहुत ही अच्छे से अगर आप करना चाहते हैं तो आप लोग एक बार दोस्तों सीज़न में एक बार आप लोग एनपीके का स्प्रे कर सकते हैं, एक या ज़्यादा से ज़्यादा दो बार। दो बार वैसे बहुत ज़्यादा हो जाएगा, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा फोलियर स्प्रे एक बार ही कीजिए। और एनपीके को आप लोग दोस्तों मिला के पानी के अंदर और उसका स्प्रे आप लोग कर सकते हैं। अब पानी के अंदर कितना मिलाना है, आप लोग एक छोटी चम्मच एक लीटर में एनपीके घोल लीजिए और इस पर स्प्रे कर दीजिए। नीम ऑयल कितना मिलाना है दोस्तों, नीम ऑयल आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ एक, जो दोस्तों नॉर्मल भाषा में बताऊंगी क्योंकि नॉर्मली जब घर में काम होता है तो नॉर्मल भाषा ही यूज़ करनी चाहिए। दोस्तों क्या होता है, जो हमारी बॉटल होती है, बॉटल के ऊपर जो कैप होती है, उस कैप को एक ढक्कन कहते हैं। एक ढक्कन आप लोग ले सकते हैं एक लीटर पानी में, ठीक है। तो वो आप लोगों की दोस्तों नीम ऑयल हो गई। और बाकी आप लोग दोस्तों हैंड वॉश ले सकते हैं। हैंड वॉश तो आप लोग जानते हैं स्लाइटली निकलता है, तो हैंड वॉश आप लोगों को टू थ्री ड्रॉप्स ज़्यादा से ज़्यादा डालनी है। हैंड वॉश ले लीजिए या डिश वॉश ले लीजिए, आप दोनों में से कुछ भी ले सकते हैं। या फिर गाइस आप लोग सिंपल अगर लेना चाहते हैं तो अच्छी तरह से एक आइडिया आप लोगों को और बता रही हूँ, जो हमारे घर में डेली सरफ घुलता है, आप लोग जानते होंगे डेली जो सरफ आप लोगों के घर में बचता होगा, मीन्स कपड़े धुलते हैं तो वो जो सरफ होता है गाइस, आप लोग उसको भी यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि उसमें होता क्या है, उसमें दोस्तों जो आपका सरफ होता है वो पूरा डिल्यूजन हो जाता है उसका मतलब पूरा ख़त्म हो जाता है सरफ के उसके अंदर दाने, जिससे कि स्प्रे करना आसान हो जाता है। आप स्प्रे भी कर सकते हैं, आप पानी से छिड़क भी सकते हैं। जैसे जैसे गर्मियाँ आ रही हैं, आप ये सब काम अपने प्लांट्स में कर सकते हैं। अभी तो सर्दियाँ हैं तो ज़्यादा पानी ना डालें, लेकिन अभी जैसे गर्मियाँ आ रही हैं तो आप ये सब काम कर सकते हैं अपने गार्डन में। इन, इस टाइप के स्प्रे और इस टाइप की पानी की धुलाइयाँ कर सकते हैं। और गर्मियों के टाइम में तो ये कहा जाता है कि डेली हमें प्लांट्स की थोड़ी थोड़ी सी धुलाई करते रहना चाहिए, साफ़ करते रहना चाहिए। डेली नहीं तो हर तीन दिन पे तो कर ही देनी चाहिए। सो गाइज़ इस तरह से कुछ आप लोग प्लांट्स का ध्यान रखिए। बाकी गाइज़ आप लोगों का इसके अंदर एट द लास्ट दोस्तों मैं आप लोगों से बात करना चाहती हूँ इनके कलर्स के बारे में। कलर्स इनमें दोस्तों आप लोगों को सारे मिलेंगे और सबसे ज़्यादा अच्छी बात यह है कि जो रोज़ लवर्स हैं और रोज़ नहीं लगा पाते तो दोस्तों उसमें क्या होता है, रोज़ ना लगाने के कुछ रीज़न सामने आते हैं। और एक तो दोस्तों उसमें स्पाइंस होती है, यानी कि आप लोगों के कांटे होते हैं, और उसके बाद उसकी रोज़ की दोस्तों केयर काफ़ी होती है। आप लोग जानते होंगे रो, रोज़ काफ़ी केयरिव प्लांट है और काफ़ी केयर माँगता है। तो इसीलिए आप लोगों को क्या करना होगा, नॉर्मली Ranunculus आप लोग ला सकते हैं घर में, और अगर ऐसी प्रॉब्लम्स आपके सामने आ रही हैं। लेकिन दोस्तों इसमें एक छोटी सी प्रॉब्लम है कि रोज़ का मज़ा, मैं एक बात ज़रूर कहूँगी, रोज़ का मज़ा अपना अलग ही होता है और Ranunculus का मज़ा अपना अलग ही होता है। अगर आप लोग रोज़ चाहते हैं तो वैसे आप लोग ला सकते हैं Ranunculus, या फिर दोस्तों आप लोग कमेलिया भी ला सकते हैं, दो, दोनों एक दोनों टक्कर के प्लांट्स हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप लोग लाना चाहते हैं तो रोज़ ही लाएं, अगर रोज़ का मन है। रोज़ बहुत ही अच्छा प्लांट है और मतलब अगर आप लोग उसे हार्ड समझेंगे तो वो हार्ड केयर है, अगर आप लोग उसे इजी समझेंगे तो वो इजी केयर प्लांट है। तो आप लोग ऐसा कर सकते हैं। नेक्स्ट ही मैं बात कर रही थी कलर्स की, इसमें येलो कलर होता है दोस्तों, रेड कलर होता है, एक मेरा ये पिंक कलर आ रहा है, देखिए एक मेरा ये वाला आप लोग देख सकते हैं पिंक कलर है। और बाकी दोस्तों इसके अंदर काफ़ी कलर्स मीन्स आ जाते हैं। ऑरेंज कलर इसमें बड़ा प्यारा आता है, लास्ट टाइम मेरा खिला था ऑरेंज कलर, वो भी बड़ा प्यारा था। तो ये दोस्तों कलर्स की बात है। सो I hope दोस्तों मैंने इसमें पूरी जानकारी वीडियो में दे दी होगी। अगर कुछ रह गया है या फिर आप लोगों का कोई क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट्स में पूछ सकते हैं। बाकी दोस्तों आप लोग लाइक करके ज़रूर जाइए, do subscribe, do comment and do share guys, ज़रूर आप लोग शेयर कीजिए। और गाइस इस प्लांट की, जो बहुत सुंदर प्लांट की दोस्तों शेयरिंग ज़रूर कीजिएगा। Bye guys.